इस जड़ी बूटी से आपके बाल हमेशा के लिए गिरना बंद हो जाएंगे जी हाँ इतना जबरदस मैजिक लेकर आई हूँ बालों की ग्रोथ नहीं हो रही बाल गिर चुके हैं लेकिन सब ट्राइ करने के बाद भी वापस नहीं आ रहे री ग्रो नहीं कर रहे तो बस बहुत आसान है टेली बेसिस पर जो भी आप अपने बालों में आईल यूज करते हैं तेल यूज करते हैं उस आईल में आपने दो से तीन चीज़े एड़ करनी है और बस आपका काम हो गया इस से आसान भी बला कोई रेमेडी हो सकती है लेकिन वह भी होंगे जब तक आपके बालों के जड़े मस्बूत नहीं होंगी स्ट्रॉंग नहीं होंगी वह कहते हैं ना जब दरखत के जड़े मस्बूत हों तो दरखत आटोमेटिकली अच्छा पहल देता है इसी तरह automatically जब आपके बालों के जड़े मस्बूत होंगे आपके बाल shiny भी होंगे, मस्बूत भी होंगे, strengthen भी आएगी और volume भी आएगा तो चलिए चलते हैं और देखते हैं इसे कैसे त्यार करते हैं अगर आप मेरे चैनल पर new हैं तो बता दू मैं हूँ शुमाइला और ये है शुमाइला ग्लैम यूटूब एंड फेस्बुक चैनल जहां मैं डेली बेसिस पर अपने सब्सक्राइबर के demand और solution पर एक वीडियो अपलोड करती हूँ जो होती है hair care, healthcare और skincare के मतलिक अगर आप भी अपनी demand पर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से नीचे red subscribe का button दबाएं और हमारी family का हिस्सा बन जाएं आज जो remedy आप से share करने आई हूँ वो तमाम problem को हमेशा के लिए खत्म करने वाली है चाहे वो problems आपको thyroid के वज़ा से हो, diabetes के वज़ा से हो या pregnancy की वज़ा से क्योंकि most of khawatin में pregnancy के बाद बाल गिरना स्टार्ट हो जाते हैं तो सबसे पहले ले लीजिए one of the most powerful ingredient लेकोरिस जी हाँ यह है मुलठी देखने में जितनी simple और आम है इतनी ही powerful है अगर आपके पास मुलठी की roots available हैं तो best है otherwise आपने इस किसम की मुलठी लेनी है इसलिए आपको मिल जाएगी otherwise link description में add कर दिया है आप वहाँ से भी order कर सकती है मैंने इस मुलठी की चाल को इस तरह से बारिक कर लिया है सम्टाइम्स हमारे बालों में ऐसी fungus आ जाती है कि बालों की growth रुख जाती है बाल बढ़ते नहीं है तो ये उन सब का solution है अब लेली जी एक शीशे का जा या पोतल और एड़ कर दीजिए इसमें जैतून का तेल सरसों का तेल, कैस्टरॉयल तीनों तेल की मिगदार बडाबर होने चाहिए अब इसमें एड़ कर दीजिए मुलठी की जड़े या करश की हुई मुलठी की चाल दो चमच और एड़ कर दीजिए रोजमेरी हर्ब सिंपल रोजमेरी आपके बालों के लिए बहुत बैनिफिशल है इतनी पावरफुल है ना कि वीडियो अप्लोड कर चुकी हूँ आई बटन पर क्लिक करें अदरवाइज आपको डिस्क्रिप्शन से लिंक मिल जाएगा आप वीडियो देख सकते हैं अब फाइनली मिक्स कर लीजिए अगर आप सिर्फ एक ओयल इस्तमाल करना चाहते हैं जैसे कि आप चाहते हैं सरसुन का तेल इस्तमाल करके आप इसे तयार कर सकें तो जी हैं आप कर सकते हैं मुलठी को हमने ओयल में इन्फ्यूज करना है जिसके लिए आप डबल बॉयलर कर इस्तमाल कर सकते हैं और बस देखें कैसे आपके तमाम प्रॉब्लम में हल हो जाएंगे आजकल बॉइस में बालनेस के बहुत प्रॉब्लम है जैसा के बाल गिरना स्राट होते हैं रुखते नहीं है और दुबारा नहीं उखते तो यह और बहुत इफेक्टिव होने वाला है जरूर बनाएं जरूरी नहीं है कि एक घंटे के लिए आप वाश कर ले आप इसे दो से तीन दिन तक भी लगा रहने दे सकते हैं हो गई न एक और प्रोब्लम सॉल्स तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए अगर आपके फ्रेंड्स और फैमिली जोन में इस वीडियो को किसी की जरूरत है तो शेयर भी कर दीजिए हमारी फैमिली का हिस्सा बनने के लिए जल्दी से नीचे रेट सब्सक्राइब का बटन प्रेस कीजिए और साथ में बेल का आइकन है उससे भी प्रेस कर लीजिए तो मैं मिलूँगे कल एक नए मैजिक के साथ अपने खियाल रगिएगा अपने इस चैनल का भी